हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। इनका नाम है लाइचिन और ये Taiwan के नए प्रेसिडेंट बने हैं। इसी महीने के 20 तारीख को ये सारे फॉर्मेलिटीज को पूरा करने के बाद प्रेसिडेंट के ऑफिस को संभालते हैं। लेकिन ये न्यूज़ कहीं ना कहीं थोड़ा सा दब जाता है। उसके पीछे का वजह होता है कि 19 मई को ईरान के प्रेसिडेंट इब्राहिम राइजी और उनके साथ सात और ईरान के ऑफिशियल्स की एक हेलीकॉप्टर क्रैश में जान जाती है। जैसे ही लाइचिन प्रेसिडेंट ऑफिस को संभालते हैं, वैसे ही इनके द्वारा कुछ स्टेटमेंट दिया जाता है जो कि ठीक China के इंटरेस्ट के खिलाफ होता है। क्या है ये पूरा मामला, इसको हम समझते हैं, मगर आगे बढ़ो इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये 20 मई का फोटो है जहां पे ये जनता को एड्रेस करते हैं और प्रेसिडेंट ऑफिस को संभालने के पहले जो भी नेसेसरी प्रोसेस होता है उसको वो फुलफिल करते हैं। जैसे ही ये प्रेसिडेंट ऑफिस को संभालते हैं वैसे ही ये China को बहुत ही सटल तरीके से कहते हैं कि China को कोई हक नहीं मिलता है कि वो Taiwan को धमकाए या किसी भी तरीके से कोई एग्रेशन दिखाए। और जहां तक बात किया जाए लाइचिन के बारे में तो इनके जो पर्सनल रिलेशन है वो शी जिन के साथ अच्छे नहीं है, या इसको हम यूं समझ लें कि ये हर वक्त Taiwan को as an independent country promote करते हुए आए हैं, जो कि ठीक China के इंटरेस्ट के विपरीत हो जाता है। China हर वक्त यही क्लेम करता हुआ आया है कि Taiwan China का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है और China उसे लेकर ही रहेगा। क्योंकि हम जियोपॉलिटिकल न्यूज़ पढ़ रहे हैं और समझ रहे हैं, इसलिए हम कोशिश करेंगे कि चीज़ों को अलग-अलग पर्सपेक्टिव से देखने का। अब ये मैप में आप देख सकते हैं कि ये Taiwan है, साउथ कोरिया है, जापान है। अगर आप इस चीज़ को बहुत ही अच्छे से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि Philippines, Taiwan, South Korea, Japan, ये सारे देश के जो रिलेशंस है वो China के साथ अच्छे नहीं है और ठीक उसके विपरीत China और यूएस के संबंध बहुत ही बुरे हैं। तो इस चीज़ को अगर आप China के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, या इनफैक्ट अगर आप इसको बहुत ही अपने पर्सनल लेवल पे जाके सोचेंगे तब भी आपको समझ में आएगा कि आपके घर के आसपास आपके जो दुश्मन है वो अपने लोगों को वहां पे स्टेशन कर रहा है, तो कहीं ना कहीं इस चीज़ से आपको काफ़ी डिस्कम्फर्ट फील होगा। एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही देखा जा रहा है China और Taiwan के बीच में, जहां पे यूएस समय दर समय Taiwan हो गया या जापान हो गया, इनके मिलिट्री के साथ वो ड्रिल करता हुआ आया है, जो कि इन अ वे एक बहुत ही थ्रेटनिंग जेस्चर होता है। उसके बाद अगर हम थोड़ा सा Taiwan के इतिहास के बारे में देखें तो 1945 में जापान हार जाता है और उस वक्त तक Taiwan जापान के कंट्रोल में रहता है। जैसे ही जापान सेकेंड वर्ल्ड वॉर हार जाता है वैसे ही दोबारा से China Taiwan पे कंट्रोल कर लेता है और China और Taiwan के बीच में जो रफली जो डिस्टेंस है वो कुछ 100 माइल्स का है। और इसी टाइम पीरियड में क्या होता है कि China में कम्युनिस्ट पार्टी और नेशनलिस्ट पार्टी के बीच में काफी स्ट्रॉन्ग तरीके से सिविल वॉर होता है, जिसमें जो नेशनलिस्ट पार्टी होते हैं वो हार जाते हैं और नेशनलिस्ट पार्टी को बैकिंग यूएस के द्वारा मिला था, उसके बावजूद वो हार जाते हैं। तो जो नेशनलिस्ट पार्टी के लोग होते हैं वो Taiwan भाग जाते हैं। एज ए रिजल्ट ये होता है कि China में कंप्लीट तरीके से कम्युनिस्ट सरकार कायम हो जाती है। Taiwan का जो इतिहास है वो और भी पुराना है, लेकिन सारे पॉइंट्स को इस वीडियो में कवर कर पाना इम्पॉसिबल है। तो मोर और लेस हम समझ सकते हैं कि 1945 के आसपास से ही China ये क्लेम करता हुआ आया है कि Taiwan उसका एक इंटीग्रल पार्ट है। लेकिन ये आवाज़ और भी बुलंद हो जाता है जब से 2013 से प्रेसिडेंट शी China को संभालते हैं। ऑलमोस्ट सारे देश में होता है जब उस देश के हेड ऑफ स्टेट ऑफिस को संभालते हैं तो वो एक स्पीच देते हैं, जिस स्पीच में वो उस देश के जो रिलेशन है या जो फॉरेन पॉलिसी है उसके बारे में मोर और लेस वो डिस्क्राइब करते हैं। ऐसा ही कुछ लाइचिन भी कर रहे थे, जहां पे अप्रॉक्सीमेटली वो 30 मिनट का भाषण देते हैं, जहां पे वो China को बताते हैं कि Taiwan एक इंडिपेंडेंट कंट्री है और किसी भी तरीके से अगर बीजिंग और Taiwan के बीच में किसी भी बात को लेके अगर उलझन है तो उस चीज़ को सुलझाने का जो तरीका होना चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ डायलॉग और डिप्लोमेसी ही होना चाहिए। लेकिन वही बात किया जाए शी जिन का फॉरेन पॉलिसी का, तो जब से वो ऑफिस को संभाले हैं तब से उनका काफ़ी एग्रेसिव बिहेवियर है, या यूं कह ले कि वो डायरेक्टली यूएस और उसके पॉलिसी को चैलेंज करते हुए आए हैं, जहां पे मल्टीपल टाइम्स ऐसा हुआ है कि Taiwan के टेरिटरी में China अपने एयरफोर्स या नेवी को उतारता रहा है और काफ़ी देर तक उनके टेरिटरी में एयरफोर्स या नेवी का प्रेजेंस रहा है। और बहुत बार ये भी बताया गया है कि किसी ना किसी तरीके से Taiwan को China में इंटीग्रेट कर लिया जाएगा, चाहे इसके लिए फोर्स का भी इस्तेमाल क्यों ना करना पड़े। वहीं पे अगर हम बात करें प्रेसिडेंट शी जिन के बारे में, तो जब से प्रेसिडेंट शी जिन China को संभाले हैं तब से ये कोशिश की है कि हर उस देश के साथ नज़दीकी को बढ़ाया जाए जिस देशों के साथ यूएस के संबंध अच्छे नहीं हैं। वहीं पे जैसे ही लाइचिंग प्रेसिडेंट के पोस्ट को संभालते हैं वैसे ही चाइनीज फोर्सेस बढ़ चढ़कर Taiwan के आसपास Military Drills करते हैं और काफ़ी एग्रेसिव तरीके से Military Drill करते हैं, जहां पे नेवी, आर्मी और एयरफोर्स तीनों का इन्वॉल्वमेंट होता है। इसी चीज़ को देखते हुए बहुत सारे जो एनालिस्ट हैं जिनको अच्छी समझ है China के फॉरेन पॉलिसी या उनके बिहेवियर के बारे में, उनका ये मानना है कि China का ये एक तरीका था जहां पे वो Taiwan को बता रहा है कि आप कुछ भी ऐसा ना कहें जो China के इंटरेस्ट के खिलाफ रहे, और साथ में ये एक तरीका था जिससे कि China अपने गुस्से को दिखा पाए Taiwan को। वहीं पे अगर बात किया जाए स्पेसिफिकली प्रेसिडेंट शी के बारे में, तो जब से ये ऑफिस संभाले यानी कि 2013 से, तब से ये बहुत सारे फॉरेन ट्रिप्स किए हैं और भी अलग-अलग देशों में ये बढ़ चढ़कर इन्वेस्टमेंट किए हैं। ये इतना ज़्यादा फॉरेन ट्रिप किए हैं कि इनके पहले कोई भी ऐसा प्रेसिडेंट China में नहीं हुए हैं जो इनके बराबरी का फॉरेन ट्रिप किए हैं। तो कहने का मतलब है कि जब भी आपके देश के हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स या लीडर्स दूसरे देश में जाते हैं तो वहां पे क्या होता है कि रिलेशंस काफ़ी अच्छे होते हैं। एग्जैक्टली हम कह सकते हैं कि जिस तरीके से बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया या यूरोप के कुछ देशों को सिलेक्टेड तरीके से China के प्रोजेक्ट में इंक्लूड किया गया और उस देश में इन्वेस्टमेंट किया गया, तो कहने का मतलब है कि तकरीबन दुनिया के सभी हिस्सों में China मोर और लेस तरीके से अपना इन्वेस्टमेंट कर रखा है और कोशिश कर रहा है कि हर अलग-अलग स्पेसिफिक देशों को अपने साथ जोड़ा जाए। वहीं अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें एक चीज़ तो समझ में आता है कि अगर हमें ये बिहेवियर China का काफ़ी एग्रेसिव लगता है तो हमें एक बार ये भी देखना है China के पर्सपेक्टिव से कि अगर आपके देश के आसपास जैसे कि साउथ कोरिया या Taiwan, जापान, इनके साथ अगर यूएस Military Drill करता है तो वो भी एक अपने आप में एग्रेसिव बिहेवियर होता है। इसी बीच एज एन इंडियन हमें इन सब न्यूज़ को फॉलो करते रहना चाहिए ताकि हमें समझ में आए कि ग्लोबली क्या चल रहा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.